दोस्तों, फ्लैट में जब भी Vastu किया जाता है थोड़ा सा डिफरेंट होता है। जो इंडिपेंडेंट हाउसेज होते हैं उनसे फ्लैट का Vastu. फ्लैट का Vastu जब भी करते हैं उसमें सबसे पहले जो देखी जाती चीज़ वो होती है उसके एक्सटेंशंस और कट्स, क्योंकि फ्लैट कभी भी रेक्टेंगल या स्क्वायर आपको नहीं मिल पाता, जबकि प्लॉट अगर आप लेने जाते हैं आपको बहुत आसानी से Vastu के अनुसार प्लॉट मिल जाता है, रेक्टेंगल या स्क्वायर। फ्लैटों में आपको ध्यान करना होता है दोस्तों कहाँ कहाँ आपके घर में, आपके फ्लैट में कट आ रहा है, कहाँ कहाँ एक्सटेंशन आ रही है, तो इन चीज़ों का खास ख्याल करना होता है। दूसरी जो मेन चीज़ आती है फ्लैटों में वो होती है बालकनी, क्योंकि अगर आपको एंट्री अच्छी मिलती है, मेन डोर आपका ठीक दिशा में मिलता है, तो आपको बालकनी, अगर आपकी एंट्री नॉर्थ या ईस्ट की होगी तो आपको बालकनी साउथ और वेस्ट में ही मिलती है फ्लैट में। और साउथ और वेस्ट में अगर आपका एंट्री होगी तो आपको बालकनी बहुत अच्छी मिलती है नॉर्थ और ईस्ट की। तो थोड़ा।